नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा sweater ka design बनाने के लिए बताऊंगी। इसे आप जेंट्स के sweater में, बच्चों के sweater में, किसी भी प्रोजेक्ट में दीजिए, ये बहुत खूबसूरत लगेगा। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप 16 के मल्टीप्लस पे डालिए, 16 16 16 इस तरह से आप मल्टीप्लस पे डालिए और चार फंदा आप एक्स्ट्रा डाल दीजिए। फंदा डालने के बाद बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। तो देखिए, ये इस डिज़ाइन को हम सीधा के तरफ से बनाएंगे। सीधा के तरफ से देखिए, पहला सिलाई पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे। अब दो फंदा यहाँ उल्टा बनाएंगे, सॉरी दो फंदा सीधा बनाएंगे। सीधा बना लिए, धागा आगे करेंगे और चार फंदा जो है हम दो फंदा का एक फंदा हम चार बार करेंगे। देखिए ऐसे, एक, दो फंदा का एक फंदा, दो, फिर उल्टा से चार बार करेंगे, तीन और एक चार। चार बार दो फंदा का एक फंदा उल्टा से हम कर लिए चार बार। फिर देखिए धागा पीछे करेंगे और दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा सीधा। फिर देखिए चार फंदा में हम जाली बना करके चार फंदा को बनाएंगे। तो देखिए जाली बनाने के लिए धागा को आगे लाएंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। सीधा बनाते हुए जाली बनाएंगे। देखिए एक, फिर जाली बनाए, दो, दो, फिर जाली बनाए, तीन, फिर जाली बनाए, चार। चार फंदा में इस तरह से जाली बनाएंगे। और तो देखिए यहाँ पर हमारा सोलह फंदा हो गया। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, सोलह फंदा बन गया। और इसी सोलह फंदा को आपको पूरे सिलाई पर रिपीट करते जाना है। लास्ट में आपको यहाँ दो फंदा बच जाएगा सीधा, और लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो इस तरह से आपको पूरी सिलाई बनाना है। फिर अब देखिए उल्टा के तरफ से, के तरफ से पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा बुनेंगे। हर बार हम सभी फंदा को उल्टा बुनेंगे। तो पूरी सिलाई बना लेते हैं। तीसरा सिलाई सीधा के तरफ से, पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे और यहाँ पर देखिए दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे करेंगे और जो दो फंदा का एक फंदा किए हैं इस चार फंदा को हम उल्टा बना लेंगे, एक दो तीन, चार, चार फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और यहाँ से लेकर के हम यहाँ तक दस फंदा सीधा बनाएंगे। पहले इस दो फंदा को सीधा बना लेंगे और जो यहाँ पर एक जाली और ये बनाए हैं इसको भी हम सीधा से बुनेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और एक, दस। ये दस फंदा को सीधा बना लिए और इस दो फंदा को भी सीधा बनाएंगे। लास्ट के फंदा को सीधा से बुनेंगे। तो देखिए पूरी सिलाई हम इस तरह से बना लेंगे। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। तो उल्टा के तरफ से हम बना लेते हैं। चौथा सिलाई देखिए हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई उल्टा बना लिए हैं। अब पांचवा सिलाई बनाएंगे सीधा के तरफ से। तो सीधा के तरफ से देखिए पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक, दो, दो फंदा को सीधा बना लिए। और अब जो ये चार फंदा हम उल्टा बनाए हैं इस पे हम जाली बनाएंगे। तो हम क्या करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक जाल यहाँ एक सीधा बुने, फिर इस चार फंदा पे बनाना था जाली, दो, तीन और एक, चार, चार फंदा पे हम जाली बना लिए। देखिए ऐसे एक जाली एक फंदा सीधा, फिर एक जाली एक फंदा सीधा, चार फंदा पे इस तरह जाली बना लिए। अब इस दो फंदा को सीधा बनाएंगे, एक, दो। फिर देखिए धागा आगे करेंगे और इस जो यहाँ पर जो हम बनाए थे जाली वाला फंदा, इसको अब हम दो फंदा का एक फंदा करेंगे। यानी कि जो हम यहाँ बनाए थे उसको यहाँ बनाएंगे और जो यहाँ बनाए थे उसको हम यहाँ पर बनाएंगे। तो देखिए दो का एक, एक बार किए, दो, तीन और एक, चार, चार बार दो का एक कर लिए। फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, लास्ट का फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो फूल हम यहाँ पर बनाए थे वो यहाँ पे बन गया और जो यहाँ पर बनाए थे वो यहाँ पर बन गया। इस तरह से बनाते जाएंगे। तो हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई उल्टा बना लेते हैं। देखिए सातवीं सिलाई सीधा के तरफ से। अब सीधा के तरफ से देखिए जैसे यहाँ पर सीधा जाली यहाँ पर बना था, इस बार यहाँ जाली बना है, तो जाली के ऊपर वाला जो फंदा है इसको हम सीधा बनाएंगे। तो पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक, दो, दो फंदा सीधा। और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक जो है जो जाली वाला बना था ये तीन, तीन, छः, दो, आठ फंदा को सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये आठ फंदा सीधा हो गया, बीच का दो फंदा इधर का, दो फंदा इधर का, तो आठ दो दस दो बारह फंदा हमारा सीधा हो जाएगा। दोनों ओर दो फंदा सीधा है, दो दो फंदा करके तो बारह फंदा हमारा सीधा हो जाएगा। अब जो ये चार फंदा दो फंदा का एक फंदा किए हैं, इसको हम उल्टा बनाएंगे। धागा आगे करके इसको उल्टा बना लेंगे, फिर धागा पीछे, ये दो फंदा सीधा और लास्ट के फंदा को सीधा से बुन लेंगे। आठवीं सिलाई हम उल्टा के तरफ से सारी फंदा को उल्टा बना लेते हैं। तो देखिए हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई उल्टा बना लिए हैं और इसी तरह से हम पूरे, पूरे sweater में इसी आठ सिलाई को रिपीट करते जाएंगे। तो हम आपको थोड़ा सा रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और पूरे sweater में आपको इस तरह का डिज़ाइन दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater ka design कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये sweater ka design पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.